Hey what's up guys, this is Raj and you are watching Free Tech. तो दोस्तों यहाँ पे यार रियलमी ने अपना FAQ को रिलीज़ किया है 39 वाला। तो दोस्तों यहाँ पे जो कि काफ़ी सारे नए क्वेश्चंस का आंसर दिया गया है, जो कि दोस्तों आज के इस वीडियो में बेसिकली कवर करने वाला हूँ। अगर दोस्तों आप लोग रियलमी का डिवाइस यूज़ करते होंगे तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। एंड गाइस वीडियो के एक बार से आप लोग लाइक भी करना, चैनल पर अगर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी एक बार से आप लोग प्रेस कर लेना। ऑल राइट गाइस, तो दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि अगर आप लोग यहाँ पे अपग्रेड करते हैं अपने डिवाइस को Realme UI 2.0 के अंदर, ओके, तो यहाँ पे दोस्तों क्या आप लोग रोल बैक कर पाएंगे Realme UI 1.0 के अंदर? ये दोस्तों यहाँ पे मैं बेसिकली early access का बात कर रहा हूँ या फिर दोस्तों यहाँ पे ट्रायल वर्जन का बात कर रहा हूँ। तो गाइस यहाँ पे रियलमी का ये आंसर है कि जी हाँ, आप लोग इसको बिल्कुल से रोल बैक कर सकते हैं Realme UI 1.0 के अंदर। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोग को रोल बैक पैकेज को डाउनलोड करना है अपने डिवाइस के अंदर। और दोस्तों यहाँ पे कुछ ध्यान रखने वाली बात ये भी है कि जितने भी डेटा है आपके डिवाइस के अंदर ये पूरा दोस्तों यहाँ पे वाइप हो जाएगा। तो ये मेथड को दोस्तों यहाँ पे अप्लाई करने के बाद तो गाइस यहाँ पे क्या है कि यार जैसे हम लोग करते हैं यहाँ पे मैनुअली अपडेट अपने डिवाइस को, ऐसे ही दोस्तों यहाँ पे करना होता है। लाइक दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले जो कि एक बार से आप लोग पावर ऑफ करेंगे अपने डिवाइस को, ओके, उसके बाद power button and volume down button को दोनों को दोस्तों यहाँ पे एक साथ कुछ सेकंड के लिए जो कि आप लोग को दबा कर रखना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बेसिकली आप लोग के सामने recovery mode ओपन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सिंपली आप लोग इंग्लिश के अंदर क्लिक कर लेना है। देन दोस्तों यहाँ पे एक बार से आप लोग ये देखिए इंस्टॉल फ्रॉम storage device. तो गाइस इसके अंदर आने के बाद एक बार से आप अपने यहाँ पे lock screen password को डालना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो पैकेज को आप लोगों ने डाउनलोड करके रखा था एंड देन दोस्तों यहाँ पे एक बार से आप लोग यार पैकेज को सिलेक्ट करके रिबूट कर लेना अपने डिवाइस को। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग सक्सेसफुली रोल बैक कर जाएंगे Android 10 and Realme UI 1.0 के अंदर। यहाँ पे दोस्तों छोटा सा डिस्क्लेमर ये भी है कि अगर आप लोग इसको रोल बैक करते हैं Realme UI 1.0 के अंदर, फिर से दोस्तों अगर आप लोग चाहते हैं कि सेम बीटा वर्जन में आप लोग जाएंगे Realme UI 2.0 में, तो उसमें दोस्तों आप लोग नहीं जा पाएंगे। जब दोस्तों यहाँ पे एक स्टेबल अपडेट आएगा फिर गाइज यहाँ पे बेसिकली आप लोग ऑफिशियल तरीके से जा सकते हैं। अदरवाइज गाइज यहाँ पे आप लोग फिर से recovery mode से बेसिकली आप लोग अपडेट नहीं कर पाएंगे Realme UI 2.0 के अंदर।
और उससे पहले दोस्तों काफ़ी एक पॉपुलर ऐप के बारे में आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा जिसका नाम है बेसिकली टक्सल। तो इसके अंदर दोस्तों आप लोग गेम खेल के काफ़ी अच्छे खासे पैसे अर्न कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप लोगों के अंदर स्किल है एंड गाइस अगर आप लोग प्रेडिक्ट में काफ़ी अच्छे हैं तो यहाँ पे क्या है कि बेसिकली आप लोग 9 गुना तक पैसे अर्न कर सकते हैं। मान लीजिए गाइस अगर आप लोग हंड्रेड रुपीज़ ऐड करके गेम खेलते हैं तो गाइस अगर आप लोग इसके अंदर जीतते हैं तो आप लोगों को मिलेगा टोटल नौ सौ रुपये। तो गाइस यहाँ पे जो कि फायदेमंद एक ऐप है बेसिकली इसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार से आप लोग चेकआउट जरूर करना।
तो अभी दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि क्या हायर रिफ्रेश रेट ज़्यादा यहाँ पे बैटरी को कंज्यूम करता है? तो दोस्तों यहाँ पे इसका आंसर ये है कि यार यस।
अगर दोस्तों आप लोग जाते हैं यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर गाइस, यहाँ पे अगर आपका डिवाइस बेसिकली सपोर्ट करता है 90 हर्ट्ज़, तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोग उसको करके रखते हैं बेसिकली 90 हर्ट्ज़ के अंदर, तो दोस्तों यहाँ पे बेसिकली आप लोगों का बैटरी ज़्यादा ड्रेन होता है। लेकिन दोस्तों उसी के साथ ये भी है कि आपके डिवाइस के अंदर जितना भी यहाँ पे एप्लीकेशन है ये सब यहाँ पे हायर रिफ्रेश रेट सपोर्ट नहीं करता है, जिसके अंदर दोस्तों यहाँ पे ज़रूरत होता है बेसिकली ये ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर लेता है रिफ्रेश रेट को आपके डिवाइस के अंदर। एंड अभी दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि क्या Dolby Atmos basically Bluetooth earphones and यहाँ पे वायर हेडसेट ये दोनों के अंदर काम करता है या फिर ओनली वायर्ड हेडसेट के अंदर काम करता है। तो गाइज यहाँ पे इसका आंसर है बेसिकली ये जो कि अगर आपके डिवाइस के अंदर सपोर्ट करता है Dolby Atmos, तो ये बेसिकली यहाँ पे ब्लूटूथ एंड वायर हेडसेट ये दोनों के अंदर वर्क करता है। तो गाइज यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि क्या हम लोग नोटिफिकेशन सेंटर को lock screen के अंदर भी यहाँ पे स्वाइप करके डाउन कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे इसका आंसर ये है कि येस, आप लोग कर सकते हैं। एंड गाइज यहाँ पे यार बाय डिफॉल्ट तो आपके डिवाइस के अंदर रहता ही है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं यार एक बार से आप लोग को दिखाना चाहूँगा, तो एक बार से इसको मैं कर लेता हूँ ऑन, ओके। और ये जो दिया गया है नोटिफिकेशंस एंड स्टेटस बार, तो इसके अंदर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो आप लोग को दिख रहा होगा pull down notification drawer on lock screen. तो गाइस ये जो कि यहाँ पे बाय डिफॉल्ट तो ये बेसिकली एनेबल रहता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोगों का डिसेबल है इस कुछ इस टाइप का, तो गाइस यहाँ पे देखिए lock screen में दोस्तों अगर आप लोग इसको स्वाइप डाउन करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मेरा नोटिफिकेशन सेंटर बेसिकली अभी फिलहाल नीचे नहीं आ रहा है। लेकिन दोस्तों अगर आप लोग इसको बेसिकली यहाँ पे एनेबल कर देते हैं, गाइस यहाँ पे देखिए मैं एक बार इसको ऑफ कर देता हूँ, देख सकते हैं बेसिकली अभी फिलहाल ये नीचे आ रहा है। तो ये दोस्तों यहाँ पे बाय डिफॉल्ट इनेबल रहता है। अगर दोस्तों आप लोग का डिसेबल हो गया तो आप लोग कुछ स्टेप से बेसिकली इसको एनेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप लोगों के पास है realme x2 Pro, तो इसके अंदर जो कि एक सवाल ये है कि हम लोग 90 FPS के अंदर अभी फ़िलहाल pubg को खेल नहीं पा रहे हैं। तो यहाँ पे दोस्तों यार Realme का आंसर ये है कि अगर आपके पास है realme x2 Pro तो बेसिकली यार इसके अंदर 90 FPS support है। अगर दोस्तों यहाँ पे कुछ कुछ गेम के अंदर वो बेसिकली सपोर्ट नहीं करता है यहाँ पे 90 FPS Realme x2 Pro में, तो यहाँ पे दोस्तों गेम का कुछ प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो हार्डवेयर है 90 FPS के लिए बेसिकली यहाँ पे realme x2 Pro के अंदर बेसिकली अवेलेबल है, जिसको आप लोग बेसिकली यहाँ पे एनेबल करके pubg वगैरह प्ले कर सकते हैं अपने realme x2 Pro में, ओके। तो अभी दोस्तों काफ़ी सारे क्वेश्चन ये है कि भाई ये जो स्क्रीन रिफ्रेश रेट है एंड यहाँ पे जो स्मूथ स्क्रॉलिंग है ये दोनों क्या एक जैसा है। तो यहाँ पर दोस्तों रियलमी का आंसर ये है कि ये जो आप लोग का मिलता है स्क्रीन रिफ्रेश रेट लाइक यहाँ पे 60 हर्ट्ज, 90 हर्ट्ज, 120 हर्ट्ज, तो ये बेसिकली दोस्तों यहाँ पे एक हार्डवेयर है। एंड गाइज यहाँ पे जो बेसिकली आप लोग का मिलता है स्मूथ स्क्रॉलिंग, तो ये दोस्तों यहाँ पे बेसिकली एक फीचर एंड गाइज यहाँ पे जो कि आप लोग का मिलता है रियलमी UI के अंदर। और ये स्मूथ स्क्रॉलिंग फीचर को एनेबल करके यहाँ पे बेसिकली आप लोग का जो एनिमेशन स्पीड है ये थोड़ा बहुत दोस्तों यहाँ पे बढ़ जाता है किसी भी कंटेंट को यहाँ पे स्क्रॉल करते वक्त। स्मूथ स्क्रॉलिंग को दोस्तों यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट के जरिए कुछ चेंज वगैरह किया जा सकता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे स्क्रीन रिफ्रेश रेट को चेंज नहीं किया जा सकता है। कुछ ये दोस्तों यहाँ पे आंसर है बेसिकली रियलमी का इस वाले क्वेश्चन के अंदर। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ ये था बेसिकली realme FAQ 39 के अंदर। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने अभी फिलहाल पिक करके आप लोगों के सामने आंसर दे दिया। उम्मीद करता हूँ दोस्तों यहाँ पे यार आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर दोस्तों आप लोगों का भी कुछ क्वेश्चन वगैरह है तो नीचे आप लोग डाल सकते हैं। एंड दोस्तों वीडियो अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी पसंद आया होगा तो वीडियो को एक बार से आप लोग लाइक भी कर देना। चैनल पर अगर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर एक बार से आप लोग प्रेस कर लेना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दोस्तों बाय एंड एज यूजुअल जय हिंद।